नमस्कार दोस्तों स्वागर आप सभी का तिकिराच यूट्यूब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने एमाई एट्री पर म्यूजिक एप के प्रॉब्लेम को सॉल्फ कैसे कर सकते हैं आज के इस वीडियो पर उसमें आपको इसी के रिगार्डिंग पर जो हैं सॉलूइशन बताने वाला हो ठीक है तो दोस्तों आपको पता होगा कि आपको जो हैं बाइडिफॉल्ट एक म्यूजि है काम नहीं करते हैं या सल्ट में सब्सक्राइब को सब्सक्राइब नहीं कर रखाई तो सब्सक्राइब करके बेलं आइकन को क्लिक जरू करें यहीं आप उनलाइन पेसा कमाना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाके मिल जाएगा जाके आप चेकाउट कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं यहाँ पर कैसे हमें सॉल्फ करना हैं म्यूजिक एक बार अपडेट करके देखिए एप अपडेट करने के लिए दोस्तों आपको एप के अंदर पर जाना होगा और उसके बाद दोस्तों यहाँ उपर जो आपको टीन लाइन ने दिखाई देरा उपर में उसमें क्लिक करना है और सेटिंग पर जाना है और दोस्तों उसके आपको यह पर मिलेगा update automatically का option तो उसमें जाके दोस्तों आप जो है यह पर auto update select कर ले या तो फिर आपडेट ही direct कर लीजीगा ठीक है तो एप को update वगएरा करने के बाद दोस्तों आप चेक करके देखे update के बाद fix होता था प्रोब्लेम तो आची बाद है लेकिन दोस्तों update के बाद भी अगर प्रोब्लेम सौर्फ नहीं होते तो जाएए आपने mobile के setting पर और scroll down करके apps को open करें और उसके बाद मेनेच एप मेनेच एप पर जाके दोस्तों आपको यहाप पर search करना है music तो यह रहा उसके बाद दोस्तों आपको करना क्या है आपको फोर्स टोप करके ओके करना है उसके बाद clear डेटा पर क्लिक करके clear all data करके okay कर देना है ठीक है तो यह करने के बाद दोस्तों आप जाएएगा permission setting पर तो storage permission को एलाव कर देने बस उसके बाद device को restart वगरा कर ले और चेक करके लिखे प्रॉब्लम सॉल्फ हो चुका होगा ठीक है तो सिंपल सा मिटोटे follow कर लिजे आपको कोई भी दिक्कत दुबारा से नहीं होगा और दोस्तों आज कल वेसे भी आपको बहुत सारे music applications मिल जाएगा तो अगर दोस्तों यह application काम नहीं भी करते तो आप प्लेइश्टोर से जाके कुछ दूसरा जो है music application आप install कर सकते ठीक है जियो सावन आपको मिल जाएगा उसके बाद विंक music है ठीक है Spotify भी आपको मिल जाएगा तो काफी सारे application से जिनको आप यूज़ कर सकते हैं तो आज के इस वीडियो बोटो से बस इतना ही thanks for watching